अब आते हैं what problem पे तीसरे का पहला क्या है दिफरेंस बिट्वीन दे टू नंबर इस टू नंबर इस टू नंबर इस टू नंबर इस टू है तो तुमसे मैं कहूं कि दो नंबर का डिफरेंस जो है 26 है तो according to question तुम लोग क्या लिखोगे x-y पराबर 26 कहोगे पहला नंबर इस दूसर नंबर y है तो दोनों का जब टिफरेंस आप लेंगे तो x-y पराबर यह कोई लिख सकता है y-x पराबर 26 दोनों चीज़े सही होंगी जब तक ये नहीं पता चलेगा कौन बढ़ा तो इन्होंने कहा भी दिया 1 is 3 times इसमें से कोई एक है तो हम लोग क्या लिखेंगे कोई एक माल लेते हैं पहला नंबर 1 नंबर 1 नंबर x is 3 times दिखाने 3 times है 3 times 3 times का मैं लो 3 into y यह second बताओ क्या substitution यहां लगाना पड़ेगा लगाना पड़ेगा और x बस इसकी value उठाके इसमें पुट कर दो putting x equal to 3y चलो put करो 3y minus y बराबर 26 तो 2y बराबर 26 y बराबर कितना जाएगा 13 y अगर 13 है तो x कितना होगा 39 ठीक है यह कर डालना अब question अब next पे आजाओ next question क्या करता है the large of two supplementary angle exceed the smaller by 18 degree find them though let one angle be x and the other angle be y एक angle को मैंने x माना दूसरे angle को y माना according to question तुम बताओ जनते हो one angle को x माना दूसरे angle को y मान दिया ठीक है अच्छे तो supplementary angle किसे करते हैं जाके पढ़ना जब दो angle का sum 180 होता है उसे हम supplementary angle कहते हैं तो पहला तो यही अगर एक एक सा दूसरा y है तो according to question x plus y बराबर कितना आ गया 180 equation first करें हैं one angle smaller by exceed by 18 ठीक एक सीड दे smaller by 18 माना जो छोटा वाला angle मानलो y छोटा है तो उसे बढ़ाया जाता है y बढ़ा है तो उसे बढ़ाया जाता है smaller से 18 जाता है तो y बराबर x plus 18 उठा के solve कर दो put कर दो फिर उसमें उठा के solve कर लें तुम लोग अपने मन से करो y बराबर सीधे ये value रख नहीं है उठा के solve कर नहीं थी 99 आएगा the coach of cricket team buy the seven bats and six ball तुम लोगो पता है एक ball का price एक हो तो seven ball का price seven x एक ball एक bet था sorry वहाँ पे यहाँ पे ball है तो six y seven x plus six y बराबर 3800 three x plus five y बराबर 1750 ठीक है तो यह देखो let the let the let the price of price of each bats be x and the price of each ball be y according to question seven x plus six y बराबर 3800 three x plus five y बराबर this from equation first तुमनों ने x की value निकाल दानी putting the value of x in equation second put किया और solve किया तुम आए पास answer देखो कितना आने वाला है देखते जाओ देखते जाओ देखते जाओ तो y बराबर कितना रहेगा 50 बास समझें ने समझें बराबर कितना आ गया 50 कोई problem किसी को ठीक है देख लो बाइट note कर लो अच्छे से ठीक यह हो गया अब चलो question number हम लोग करते हैं कौन सा देखो य जो next question है हम लोगा question number four यह बहुत अच्छा question है टेक्सी इन सीटी गंसेस्टेट अफ फिक्स चार्ड टूगेधर विद दे चार्ज फ्रों डिस्टेंस कवर्ड कवर्ड बाइ किलोमीटर ठीक है ठीक है the taxi in a city consisted of a fixed charge fixed charge में लग जानते हो एक चार्ज अगर कोई भी टेक्सी रिजर्ब कराते हैं हम लोग तो देखो एक पहले पास तो fixed amount तो fixed कर देगा ठीक है कि हम इतना रुपया लेंगे ही लेंगे ठीक है उसकी बाद उस कहता है कि आप जितना किलोमीटर चलेंगे उस किलोमीटर के हिसाब से लेंगे समझा है बात की ने together with the charge from the distance कवर्ड कितना distance तुम उसके साथ चलते हो उससे हो लेता है from the distance of 10 किलोमीटर मालो कोई बंदा 10 किलोमीटर जाता है the charge paid by them will be 105 रुपय वो कितना पे करता है 105 रुपय पे कर देता है and for the journey of 15 किलोमीटर एक कोई दूसरा बंदा या वही मालो 15 किलोमीटर जाता है तो उससे देना परता है 155 रुपीज what is the fixed charge fixed charge क्या है and charge per किलोमीटर क्या है and how much does यह तो अलग चीज है कि उसे कितना पे करेगा अगर जो 25 किलोमीटर जाता है तो ठीक है तो हमने एक काम किया हमने एक काम किया कि let the fixed charge be x and the charge per किलोमीटर भी y ठीक है समझ रहोगी कि मलब एक आदमी है एक रिक्सा है टेक्सी है वो कहता है कि देखो टेक्सी है एक टेक्सी है वो यह कहता है कि अगर आप चलिए चाहे जितना किलोमीटर हमें fix charge 10 रुपे हमें साब को देना पड़ेगा अगर आप में टेक्सी में बाहते है तो 10 रुपे आपको minimum देना ही देना पड़ेगा उसके साथ अगर पांच रुपें पर किलोमीटर के हिसाब से मैं रहूँगा आप बताओ मालों तुम 10 km गय तो तुमें 10 रुपय तो देना ही देना पड़ेगा 5 रुपय पर किलो मिटर गया 10 पचे पचा 10 और 50 ये देना पड़ेगा तुमें टोटा 60 रुपीज देना पड़ेगा पसमज़ें ने समझें तो ऐसा कुछ कहानी है देखो ध्यान से ऐसे ही देखो यह जैसे टेक्सी वाला है वैसे एक लाइब्रेरी वाला question कराऊंगा और यह सेम कराऊंगा hostel वाला देखो hostel में अगर बच्चा कोई रहता है तो पहले बात तो room का उसे fixed amount देना पड़ता है मालो 1500 रुपीज room का है उसे fixed amount देना पड़ेगा प्लस में वो जितने diets खाता है diet का नहीं होता ऐसा नहीं होता कि महीने भर का तुम्हें खाने का भी देना पड़े ऐसा नहीं अगर उसने पूरे महीने में 20 diet खाए है और एक diet per diet 30 रुपीज है तो उसे कितना देना पड़ेगा 600 रुपीज रुम में 20 दिन रहे किया वल 10 दिन बाहर रहे तो क्या 10 दिन ऐसा तो नहीं होता नहीं रुम का उसे fixed देना पड़ता है डाइट उसके पर कितने diet हो हपते महीने में खाता है डाइट के हिसाब से पैसा देना पड़ता है तो यादखना टेक्सी वाला अभी कराया और उसके वादे हॉस्टल वाला अभी आगे कहीं कराऊंगा और फिर एक library अगर हम कोई book किसी से बारो करते हैं तो भी हमें यही कहानी होती है कभी सोच के देखना अभी question कराऊंगा तो वहाँ फिर एक बाड़ दिसकस कर दूँग ठीक तो समझना यह question बहुत अच्छा है बार बार बोल दो रहों let the fix charge be x and y ठीक है अब according to question बताओ हमें कितना किलोमेटर दस किलोमेटर जा रहा हो कितना पे करना पड़ा हो वहने पर है मतलब fix charge जो हमें x उरुपय देना ही देना पड़ेगा 10 km गये 10 y और कितना पे किया 105 ऐ प्लीज अब यह तुम लोग अपने मन से solve करना x तुम्हारे पास आएगा 10 और y आएगा 10 और x आएगा 5 यह आएगा 10 यह पूछा यह solve करना तुम लोग हम अपना डारेक्ट लिक दिए ठीक अब सुनो substitution से करना यह भी बात याद अगना सुनो मेरी बात को वह करें 25 km जाए तो उन्हें फिक्स चार तो 25 km के लिए क्या होगा x प्लस 25 y 25 km के लिए x उसे कितना पेकरेगा 5 और 25 का मला 25 इंटू 10 तो आज आगा 5 इंटू 250 तो आगा 255 रुपी जू से पेकरना पड़ेगा अगर 25 km जाता है तो ठीक चाड़ नेक्स्ट कोस्टन नेक्स्ट्टन यह है कि a fraction become 9 by 11, if 2 is added to both numerator and denominator, if 3 is added to both numerator and denominator, fraction become 5 by 6, find the fraction, मैंने क्या किया, let the numerator of a fraction be x and denominator be y, ठीक है, दिख्रा आ है, denominator be y, then fraction will be x by y, then fraction will be x by y, according to question, ठीक है, मैं क्या करने माला हूँ, पहले मैंने क्या कहा था, if fraction become, if 2 is added both है, एक fraction अगर x और y है, और इसमें 2 मैं उपर भी add किया, 2 नीचे भी add किया, तो fraction become 9 by 11, कितना हो गया, 9 by 11, यह according to first statement, multiply गरा हूँ, 11x प्लस का 22 बराबर 9y प्लस का 18, तो 11x बराबर कितना आजागे, जल्दी बताओ, 9y मैंनस का 4, यह equation फर्स्ट माल लो, ठीक, अब सुनो, अगला statement क्या का रहा है, अगला statement ध्यान से कड़ो, इसको भी solve कर लो, 6x प्लस 18 बराबर 5y प्लस का 15, तो 6x बराबर कितना आजाएगा, 5y 18 माइनस 3, यह equation से करना आ गया, ठीक, इस तरीके से हम लोग अब यह हो गया, बास समझे ने समझे, अब तुम लोग का काम है, इसे solve करके, एकसर वाई निकालना, ठीक है, आमें बताना, next question 6 है, find 5 year hence, 5 साल बाद, the age of Jacob will be the 3 times will be the sun, ठीक है, and 5 year ago, 5 साल पहले, the Jacob will be the 7 times the age of sun, लोग शलो भी आप, let the age of Jacob be x and the age of sun be y, कितने साल, 5 साल बाद, तो 5 year hence, हम लोग क्या करेंगे, 5 year hence, 5 year hence, तो यह कौन है, यह इनके पिताजी है, और यह उन्का बच्चा है, तु ठीक है, अब 5 साल बाद, क्या होगा, दोनों लोग, देखो, दोनों लोग, यह भी 5 साल बड़े हो जाएंगे, यह भी 5 साल बड़े हो जाएंगे, कितने times कह उन्होंने 5 पी एंदर एज आफ विल भी तर जाएगे 3 कितना का है 3 बस तुम 3 का इधर multiply कर दो वो एक दिन बता चुका था जो छोटा होता उसी की तरह बड़ ये छोटा लड़का छोट लड़के की एज कम होगी पिता जी से तो इनकी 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 में हम 3 का multiply तो x प्लस 5 बराबर कितना आगया 3y प्लस का 15 तो x बराबर कितना आगया 3y प्लस का 10 ये equation फ़स्ट आगया अब मेरी बात अगली सुनो करें 5 year ago अब अगला statement क्या बनेगा 5 year ago 5 साल पहले तो तो 5 साल पहले ये भी 5 साल छोटे हो जाएंगे बच्चा भी 5 साल छोटा हो जाएगा ये इतनके 7 times तो यहां में 7 का multiply तो x-5 बराबर कितना आगया 7y माइनस का 35 तो x बराबर कितना आगया 7 7y माइनस का बताओ जल्दी से यह दर जाएग अब 30 अब x की value उठाके यहां रग तो 3y प्लस का 10 यहां रग तो 3y प्लस का 10 बराबर 7y माइनस ओ बाकि तुम्हारा काम है तो लोग x और y substitution method से लगा कि हमें पूरा exercise करके बेज देना थांक्यू